हेलो फ्रेंड, मैं हूं अमिता और अमिता मोदी किचन में आपका स्वागत है। घर का काम करते करते कई बार हमें ऐसा लगता है कि काश इसकी कुछ टिप्स या ट्रिक्स पता होती जिससे हमारे डेली के काम बहुत आसान हो जाते। और बाथरूम तो घर का एक ऐसी चीज़ होती है ना जिसको क्लीन ना करें ना तो वो इतना ज़्यादा गंदा हो जाता है कि उसको यूज करने की हमारी इच्छा भी नहीं होती है और बाथरूम को साफ़ करने में हमें पसीना आ जाता है। आज मैं आपके साथ कुछ इस तरह की टिप्स और ट्रिक्स शेयर कर रही हूँ ना जिससे बिना मेहनत के आपका बाथरूम चमक जाएगा। तो ये देखिए मेरे पास है मैक्सो कॉइल मच्छर भगाने वाली, जो पहले हम लोग यूज करते थे और ये मेरे पास पड़ी हुई थी, बहुत पुरानी थी, इसको मैं यूज नहीं करती थी और एकदम से इस पर मेरी नज़र पड़ी तो मैंने सोचा चलो इसका एक वीडियो बनाते हैं और आपके साथ शेयर करते हैं। आजकल मार्केट में नए नए प्रोडक्ट आ गए हैं मच्छरों को भगाने के लिए, ऑल आउट वगैरह, तो अब इसका यूज़ तो कोई करता नहीं है। तो ये देखिए मैंने इसमें से दो चकली ये निकालनी थी और एक चकली हमें इसकी यूज करना है और एक को मैं वापस पैकेट में इस तरीके से रख दूँगी। और ये देखिए इस तरीके से मेरे पास एक पत्थर था तो इसको ना यूज करके हम इसके छोटे छोटे से पीस कर लेंगे। और मेरे पास मिक्सी है लेकिन मैं मिक्सी में इसको बिल्कुल भी नहीं पीसूँगी क्योंकि उस मिक्सी का यूज मैं किचन में यूज करती हूँ और ये एक कीटनाशक है इसीलिए। और ओखली में भी मैं ना किचन में यूज करती थी इसलिए उसका भी मैं यूज नहीं कर रही। यदि आपके पास एक्स्ट्रा में ओखली है जिसका आप यूज नहीं करते हैं तो आप उसमें इसको पीस के एक बारीक सा पेस्ट बना के तैयार कर सकते हैं, या फिर मिक्सी है जिसका आप यूज नहीं करते हैं उसमें भी इसके पीस के एक इसका पाउडर सा बना के तैयार कर लीजिए, काम बहुत आसान हो जाएगा। लेकिन मेरे पास दोनों चीज़ें नहीं थी इसलिए बिल्कुल जुगाड़ू तरीके से पत्थर से कूट कूट के इसका एक बारीक सा पाउडर बना के तैयार कर लेंगे। थोड़ी सी मेहनत लगेगी फ्रेंड, लेकिन काम आसान हो जाएगा। ये देखिए इसके छोटे छोटे से टुकड़े मैंने कर लिए हैं। आज जो टिप्स मैं आपको बता रही हूँ ना फ्रेंड, बहुत यूजफुल टिप्स है। थोड़ा सा पानी इसमें डाल देंगे और बस इसको अब हम फिर से इसी तरीके से कूटेंगे। थोड़ी सी ये फूल जाएगी ना तो ये आसानी से बारीक सा पाउडर बन जाएगा इसका। तो फ्रेंड जो टिप्स आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ना बहुत यूजफुल टिप्स है फ्रेंड। बारिश के मौसम में अक्सर हम देखते हैं ना कि हमारे घर में छोटे छोटे से कीड़े मकोड़े, कॉकरोच, छिपकलियाँ आ जाती हैं, बहुत दिक्कत होता है। और ये हमारे घर के जो सामान होते हैं ना उसमें गंदगी फैलाती हैं और डस्टबिन वगैरह या फिर जो वॉश बेसिन होते हैं किचन में भी आ जाती है, बहुत गंदा लगता है। इन सारी चीज़ों को हम कैसे दूर करें फ्रेंड। बाज़ार से महंगे महंगे प्रोडक्ट हम लेके आते हैं इनको भगाने के लिए, लेकिन एक समय तो जब इसकी स्मेल रहती है ना तब तक तो ये गायब रहते हैं, बाहर रहते हैं, लेकिन जब इसकी स्मेल और इसका असर ख़त्म हो जाता है तो ये फिर से हमारे घर में आ जाते हैं। लेकिन आज जो टिप्स मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ ना बहुत यूजफुल टिप्स है फ्रेंड, बिना पैसे की।
और इसको फॉलो करेंगे ना तो मैं हंड्रेड परसेंट गारंटी देती हूँ कि आपके घर में कभी भी कोई भी छोटे छोटे से कीड़े मकोड़े या फिर काकरोच छिपकलियाँ या फिर बरसात के टाइम में जो फंगस वगैरह फफूंद वगैरह हो जाती है ना हमारे कपड़ों में या हमारे फर्नीचर में जो दीमक वगैरह लग जाती है ना, वो सारी प्रॉब्लम समझो आज से आपकी हो गई है ख़त्म। क्योंकि जो वीडियो आप देख रहे हैं ना फ्रेंड, बहुत यूजफुल का है। तो ये देखिए मैंने इसका एक बारीक सा पेस्ट बना के तैयार कर लिया है। ये लिया है मैंने एक प्लास्टिक का डिब्बा, इसको भी मैं बिल्कुल यूज नहीं करती थी, ऐसे ही पड़ा था ये बेकार सा। तो बस मैंने सोचा चलो आज इसका मैं एक यूज कर लेती हूँ। और बस इसमें डाल दिया है अपने पेस्ट को और इसमें डाल देंगे थोड़ा सा पानी, लगभग एक गिलास, एक गिलास पानी लग जाएगा इसमें। और हाथों से इसको अच्छे से कर लेंगे मिक्स। ये देखिए हो गया ना अच्छे से। और अब इसके बाद ना हम क्या करेंगे, इसमें डालेंगे डेटॉल। एंटीसेप्टिक होती है डेटॉल, तो ये तो हमें डालना ही पड़ेगा। एक जो बड़ा ढक्कन है ना, बड़े ढक्कन भर के इसको हम इसमें डाल देंगे। और इसके बाद डालेंगे विम बार, एक ढक्कन ये भी डल जाएगा इसमें। और इसके बाद डालेंगे ना कपूर। कपूर की जो खुशबू होती है ना बहुत अच्छी होती है। एक गलती मेरे से हो गई है फ्रेंड, जब हमने ये पेस्ट पीसा था ना चकली का, उसके साथ यदि हम कपूर पीस लेते ना तो ये इस तरीके से मैं ठोका ठाकी इसके ऊपर से कर रही हूँ ना, वो नहीं करनी पड़ती, लेकिन मैं भूल गई थी। बाद में मुझे ध्यान आया और बाद में मैंने कपूर डाला। तो ये देखिए कपूर अच्छे से मिक्स इसमें हो गया है। जब आप चकली को पीसेंगे ना, उसी में साथ में कपूर को भी पीस लीजिए, अच्छे से मिक्स हो जाएगा। तो ये देखिए सारी चीज़ें तो अच्छे से इस पर मिक्स हो गई हैं, लेकिन अभी भी इसमें कुछ दाने हैं, कुछ पार्ट्स हैं। तो बस अब क्या करेंगे ना, हम एक छन्नी ले लेंगे जिसको हम बिल्कुल भी यूज नहीं करते हैं, वो छन्नी हमें लेना है। ये देखिए इसमें एक बड़ा सा छेद भी है, इसको मैंने अलग कर दिया था। देखिए आज वही छन्नी मेरे काम में आ गई है। और विम लिक्विड की स्प्रे बॉटल में डाल के चलिए इसका कैसे यूज करना है वो आज मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं अपने किचन से। तो ये मेरे किचन का है प्लेटफॉर्म। तो मैंने सारे किचन के प्लेटफॉर्म पे और सिंक में, और ये देखिए अब मैं डाल रही हूँ अपने ये गैस चूल्हे में। और यहाँ से ये गैस की ये पाइपलाइन आती ना, इसके अंदर भी छोटे-छोटे से कभी-कभी मुझे कॉकरोच दिख जाते हैं, इसमें मैं भी डाल दूँगी। और यदि आप इसको रात में डालेंगे ना फ्रेंड, तो हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि सुबह आपको एक भी कीड़े मकोड़े अपने किचन में दिखाई नहीं देंगे, क्योंकि अधिकतर जो कीड़े मकोड़े हमारे घर में आते हैं ना, वो रात में ही आते हैं। जब हम सो जाते हैं तभी वो आते हैं। और ये देखिए सारे किचन में डालने के बाद अब डालते हैं अपने बेड पे।
तो बारिश के बाद ना हमारे बेड में से बहुत बैड स्मेल आने लगती है और कई बार तो इसमें दीमक भी लग जाती है और फंगस भी लग जाती है। और ये देखिए मैंने इसमें ये डाल दिया, हर जगह डाल देंगे, ऊपर नीचे आजू बाजू हर जगह डाल देंगे। इतनी बढ़िया इसमें से खुशबू आ रही है ना कि सारा घर महक गया। और चलते हैं अपने गार्डन की तरफ। तो ये देखिए मेरे घर का है गार्डन। तो ये कीटनाशक लिक्विड हमने तैयार किया है, तो हम अपने पेड़ पौधों में भी इसका छिड़काव कर देंगे। कई बार पेड़ पौधों में छोटे छोटे से कीड़े लग जाते हैं जिससे हमारे पेड़ पौधों की ग्रोथ रुक जाती है और वो सूख जाते हैं। इसका छिड़काव करेंगे ना तो पेड़ पौधों की ग्रोथ नहीं रुकेगी। ये देखिए हमारे घर में जो मेरा आंगन है ना, उसके कॉर्नर्स पे, उसकी किनारों में भी छोटे छोटे से कीड़े मकोड़े आ गए, वहाँ भी हम डाल देंगे। घर की जो खिड़कियाँ हैं वहाँ देखिए, वहाँ भी हम ये डाल देंगे, क्योंकि वहाँ भी छोटी छोटी सी चींटियाँ वगैरह हो गई हैं। तो जो चींटियाँ होती हैं उनको हमें मारना नहीं है, बस ये स्प्रे का हम छिड़काव करेंगे तो सारी चींटियाँ जो है ना वो इसकी खुशबू से ही भग जाएंगी। ये देखिए मैं आपको करके बता रही हूँ, सारी खिड़की पे, दरवाजे पे, जो भी चीज़ है ना सब पे डाल देंगे। बिल्कुल ऑलराउंडर स्प्रे है फ्रेंड ये। ये देखिए छोटी छोटी सी चींटियाँ हो गई हैं जिनने अपना घर यहाँ पे बना लिया है। अब ये चींटियाँ मरेंगी नहीं, लेकिन इसकी जो खुशबू होती ना उसको सूंघ के ये सारी चींटियाँ यहाँ से भाग जाएंगी। फ्रेंड चींटियों को या जीव जंतु को हमें मारना नहीं है, भगाना है। ये देखिए, देख रहे हैं ना, सारी चींटियाँ भाग गई हैं उस जगह से जहाँ हमने ये स्प्रे किया हुआ है लिक्विड का। बहुत असरदार होता है ये लिक्विड, क्योंकि इसमें सारी कीटनाशक चीज़ें मिली हुई हैं। ये देखिए सारी खिड़की पे मैंने डाल दिया। ये मेरी बेटी की अलमारी है जिसमें वो थोड़े से कपड़े रखती है डेली यूज के। और कई बार तो कपड़े ऐसे होते हैं कि बारिश के समय के बाद उसमें फंगस लग जाती है, सफ़ेद सफ़ेद सी, और एक बैड स्मेल सी आने लगती है। धोने के बाद भी वो अलग नहीं होती है, बदबू इतनी ज़्यादा गंदी आती है, कवर्ड खोलते हैं बहुत बैड स्मेल आती है। तो ये छिड़काव आप करेंगे ना स्प्रे का, जब भी आप अलमारी खोलेंगे उसमें बहुत अच्छी खुशबू आएगी। तो घर की जितनी भी अलमारियाँ हैं ना उसमें सभी में ये स्प्रे का छिड़काव आप कर दीजिए। अब चलते हैं अपने बाथरूम की तरफ। घर में तो सारा हमने कुछ ये डाल दिया है। तो ये देखिए वॉश बेसिन है, इसमें भी हम डाल देंगे, लेकिन अभी हम इसको क्लीन नहीं करेंगे, दस मिनट इसको ऐसे ही डला रहने देंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने वॉश बेसिन में भी इसको ये डाल दिया है। और इसके बाद सबसे आखिरी में नंबर आता है, ये देखिए बाथरूम का कमोड का, जो सबसे ज़्यादा गंदा होता है। कई बार तो ऐसी स्थिति आ जाती है ना कि बाथरूम यदि हम डेली क्लीन ना करें तो उसको यूज करने की हमारी इच्छा भी नहीं होती, इतनी बैड स्मेल उसमें से आती है। फ्रेंड यदि इस लिक्विड का आप छिड़काव करेंगे ना तो आपके बाथरूम में से बहुत अच्छी खुशबू आएगी। सभी पूछेंगे कि आपने कौन सा स्प्रे यूज किया है इसके लिए। तो फ्रेंड यही बताइए, होम मेड स्प्रे यूज किया है। ये देखिए मेरे बाथरूम का जो कॉर्नर देख रहे हैं आप, कितना ज़्यादा गंदा हो गया। फ्रेंड मैंने जानबूझ के इसको क्लीन नहीं किया था क्योंकि मुझे एक वीडियो बनाना था और आपके साथ शेयर करना था।
कि देखिए बाथरूम कितना ज़्यादा गंदा हो जाता है यदि हम उसकी समय समय पर सफाई ना करें तो। मैंने अपने बाथरूम के जितने भी कॉर्नर्स थे और जितनी भी गंदगी थी चारों तरफ इस स्प्रे का मैंने छिड़काव कर दिया है। और अब देखिए 10 मिनट हो गए हैं और अब मैं फ्लैश कर दूंगी और उसके बाद देखिए बिल्कुल चमक गया हमारा कमोड और बाथरूम में से इतनी बढ़िया स्मेल आ रही है ना, जिससे आपने बहुत महंगे से महंगा डिओडोरेंट या परफ्यूम इसमें यूज किया हो। तो चलते हैं अपनी दूसरी टिप्स की तरफ। तो ये देखिए मेरे पास है इनो। फ्रेंड, इनो जो होता है ना वो सिर्फ खाने के यूज में नहीं होता, इसका बहुत सारी चीज़ों में हम यूज कर सकते हैं, बहुत अच्छी क्लीनिंग हो जाती है इससे। तो ये देखिए बिना घिसे, बिना ब्रश के, बिना मेहनत के हम अपने बाथरूम को और कमोड को, सीट को किस तरीके से साफ़ कर सकते हैं ना, वो टिप्स मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो ये देखिए मेरे पास है इनो और इसका सारा पाउच मैं अपने टॉयलेट में डाल दूँगी। ये देखिए डल गया ना इसमें। और अब इसको हमें 10 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ देना है, इसको बिल्कुल भी हमें टच नहीं करना है लगभग 10 मिनट तक। जितनी भी साइड इसकी गंदी है ना, ऊपर नीचे आजू बाजू सारी तरफ हम इनो डाल देंगे और बस 10 मिनट इसको रेस्ट होने देंगे। कुछ भी नहीं करना, हाथ नहीं लगाना। 10 मिनट हो गए हैं फ्रेंड। उसके बाद देखिए मैंने पानी से इसको क्लीन किया और आप देख सकते हैं रिजल्ट कितना बढ़िया साफ हो गया। जितने भी जम्स थे इसमें और गंदगी थी, बहुत ज़्यादा डार्क गंदगी थी, सारी कुछ निकल गई है। तो देखिए फ्रेंड, आज का वीडियो आपको कैसा लगा? फ्रेंड, यदि आपको मेरा ये वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो ना, यूजफुल लगा हो, तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए। Thank for watching. Okay, take care, bye bye.